Microsoft Word 2010 के इस अध्याय में हम जानेंगे Home Tab के, Paragraph Block के, Bullets, Numbering और Multi-Level List option के बारे में की इनका कैसे इस्तिमाल किया जाता है हमारे दुवारा देगी जानकारी यदि आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, Share करें और YouTube चैनल को सबस्क्राइब करें आने वाले वीडियो की जानकारी के लिए बैल आइकन प्रेस करें तो चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहले हम एक Paragraph ले आते है Paragraph ले के आने के लिए अपने को एक Command का यूज़ करना है Command है, Equal, R, A, N, D Shift के साथ पहले तो 9 दबा के कोस्टक स्टार्ट कर देंगे और 0 दबा के कोस्टक बंद कर देंगे और Enter कर देंगे ये अपना Paragraph आ गया है अब देखिए सबसे पहले अपने बात कर लेते हैं बुलेट्स क्या काम में आते हैं बुलेट्स ओप्सन की तरफ चलते हैं ये अपना Paragraph ब्लोक है इसके अंदर पहला ही ओप्सन है बुलेट्स बुलेट्स क्या काम में आते हैं जैसे आप कुछ पैराग्राफ लिख रहे हो या फिर कुछ लाइन लिख रहे हो उस paragraph को या फिर पूरे page को अपने को सलेक्ट कर लेना है तो मैं इन paragraph को सलेक्ट कर लेता हूँ सलेक्ट करने के लिए shortcut की होती है control के साथ एप प्रेस करके सारे के सारा अपना जो भी जितना भी matter है वो सारा के सारा सलेक्ट हो जाएगा वापिस चलते हैं bloods की तरफ bloods की उपर click करते हैं जैसे अपने bloods की उपर click करते हैं जहाँ जहाँ से paragraph शुरू होता है वहाँ पे आपके bullet लग जाएगे इन bloods के अलग-लग designs होती है इनको अलग-लग designs में convert करना हो अलग design लगानी हो तो क्या करेंगे वो आपिस bullets के उपर आएंगे और यहां पे देखिए down arrow है इसके उपर अपने को click कर देना है यह अलग-लग design से किसी भी एक design के उपर अपन जैसे click करेंगे वो उस design में convert हो जानता है अब देखिए जैसे यह paragraph है इसके last में मैंने click कर दिया अपने को एक नई line चीए कुछ type करने के लिए इसके बीच में जैसे अपने enter करेंगे उस line के शुरू में अपना पे bullets लग जाएगे अब अपने को चाहिए कि यहां पे जो bullet लगाया है यह bullet नहीं चाहिए मेरे को तो वापिस अपन enter कर देंगे यह bullets हट जाएंगे इसमें space आजाएगा अगर आपको यह bullets वापिस चाहिए तो backspace के जरीए अपन उससे जो space था उसको हटा के वापिस enter करके आप bullets ले कि आ सकते हैं यह तो था अपना bullets अपने को bullets कि गए number लगाने हो या फिर alphabet का use करना हो तो कैसे करेंगे वापिस पूरे के पूरे paragraph को select करने के बाद अगला वाप्सन है numbering numbering के उपर जैसे अपन क्लिक करेंगे जो bullets थे उनके जगए number लग जाते हैं इनके भी अलग-अलग design चेंज करनी हो तो कैसे करेंगे वापिस पूरे जाएंगे down arrow के उपर आएंगे यह अलग-अलग style से रोमन लेंग्वेज है alphabet है numbering है जो आपको लगाना है उसके उपर जैसे अपन क्लिक करेंगे वो उसमें convert हो जाते हैं अब देखी यह तो थे numbering उससे पहले वाला option था bullets बात करते हैं अगले वाले option की multi level list मल्टी लेवल इस्ट कहा काम में आता है जैसे अपन कुछ स्यůके क्यूसन मनाते हैं क्यूके नीचे option होते हैं चार वो क्यूसन बनाने के लिए काम में आता है multi level list कैसे बनाएंगे सबसे पहले अपने हों क्या करना है select करना है select होने के बाद यहाँ पे multi level list के उपर अपने को click कर देना है अब किस design में multi level list चाहिए उस हिसाब से उसके उपर click करके enter कर देना है अब देखिए यह तो bullets type में हो गया अब इसे multi level list option का एक क्यूसन है इसके नीचे अपने को चार option देने वो कैसे देंगे तो अपने हों simple क्या करना है enter कर देना है अब लेकिन यहाँ पे आगे नमर लग गया है 2 अब अपने हों क्या करना है tap press कर देना है यह एक नमर option हो गया यहाँ पे कुछ लिख देते हैं enter कर देते हैं वापिस enter कर देते हैं यहाँ पे देखिए तीन option होगे यहाँ पे पहले वाले option में देखिए लिखावा है कि 1.1, 1.2 and 1.3 यह 1.1 कैसे है क्योंकि यह एक नमर option का एक नमर option है इसी परकार अपन दूसरे इक तरफ चलते हैं तो दूसरे के उपर क्लिक करते हैं एंटर करते हैं और फिर से tap प्रेस करते हैं तो 2.1 आगया मैं यहाँ पे भी option डाल देता हूँ यहाँ पे देखिए option देखिए 2.1 आयवा है 2.2 आयवा है और 2.3 आयवा है यह होगे दो नमर क्यूसरे के option यह काम में आता है अपना multi-level list हटाना हो हटाने के लिए दुबारा इन सभी को select कर लेना है अगर numbering लगा हुआ हो तो दुबारा इसी के उपर क्लिक करेंगे number हट जाएंगे अगर अपने बुलेट्स लगाए हुएं तो बुलेट्स के उपर क्लिक करके बुलेट्स भी हट जाएंगे उमीद है कि आपको इतीन option समझ में आ गए होंगे कि कैसे बुलेट्स लगाए जाते हैं कैसे numbering लगाए जाते हैं तथा किस परकार से multi-level list option का यूज किया जाता है आज की वीडियो में इतना ही वीडियो को हैंड तक देखने के लिए धन्यवाद इस वीडियो के परते आपके कुछ सुझाव हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें